हेलो, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Jamia millia islamia के course code B fifty five B A geography, sociology, psychology के Entrance टेस्ट के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं कि Entrance टेस्ट का सिलेबस क्या रहता है, Entrance टेस्ट में कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, Entrance टेस्ट की आपको प्रिपरेशन कैसे करनी है और entrance question paper के बारे में। तो हम इसमें जो है एक एक करके सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम क्वेश्चंस के बारे में बात करते हैं। Jamia millia islamia में जो एंट्रेंस क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं MCQ based question. 100 MCQ question आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, चाहे आप Sociology का फिल कर रहे हो, चाहे आप Psychology का, चाहे Geography का, तीनों का एक ही Entrance टेस्ट है। आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करा होगा, अब आपको पता चल गया होगा। उसके बाद क्या entrance question paper में नेगेटिव मार्किंग है? बिल्कुल नेगेटिव मार्किंग है। कितनी? Point two five, one fourth negative marking है। ये आपको याद रखना है क्वेश्चन करते वक्त। अगर आप क्वेश्चन करेक्ट करते हैं तो आपको 1 मार्क्स मिलेंगे और अगर आप क्वेश्चन आप इनकरेक्ट करते हैं तो आपके point two five marks deduct कर लिए जाएंगे। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और अगर आप क्वेश्चन अटैम्प्ट ही नहीं करते हैं तो आपके कोई मार्क्स ना कटेंगे और ना ही आपको कोई मार्क्स अवार्ड किए जाएंगे, ना ही आपको कोई मार्क्स मिलेंगे। ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। तो आइए बात करते हैं Entrance टेस्ट के सिलेबस के बारे में। तो जो Entrance टेस्ट का सिलेबस है वो 4 पार्ट्स में डिवाइडेड है: language skills, general awareness, reasoning और सोशल अवेयरनेस। अब देखिए, आप चाहें तो इसकी अलग-अलग बुक परचेज कर सकते हैं, बाकी आप एक ही बुक से प्रिपेयर कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ उतने से काम नहीं चलेगा, उसके अलावा आपको काफ़ी चीज़ें प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो हम एक एक करके इसमें डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम एक एक करके बात करते हैं लैंग्वेज स्किल्स। तो लैंग्वेज स्किल्स के लिए जो है आप या तो अरिहंत की बुक परचेज कर सकते हैं लैंग्वेज के लिए जो है इंग्लिश, या फिर ल्यूसेंट की, आप कोई भी एक बुक परचेज करके प्रैक्टिस कर सकते हैं क्वेश्चन। General Awareness के लिए अगर हम बात करें तो इसके लिए आप ल्यूसेंट की बुक परचेज कर सकते हैं, जिसमें आपको डिटेल में काफ़ी सारा अच्छे से मिल जाएगा। चाहे हम बात करें हिस्ट्री के बारे में, या हम बात करें पॉलिटिकल के बारे में, या हम बात करें जियो के बारे में, तो आपको सारी चीज़ें, क्योंकि देखिए General Awareness जो टॉपिक है एक तरीके से काफ़ी वाइड एरिया है उसका, आपको उसमें काफ़ी डिटेल में और काफ़ी ज़्यादा पता होना चाहिए। लेकिन अगर हम देखें तो एमसीक्यू क्वेश्चन तो 40 एमसीक्यू क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा एमसीक्यू क्वेश्चन है ये, इसके लिए आपको ध्यान रखना पड़ेगा। रीजनिंग, रीजनिंग के लिए आप आर एस अग्रवाल जी की बुक परचेज कर सकते हैं। रीजनिंग के लिए बेस्ट रहेगा आप पास्ट ईयर के क्वेश्चन कवर करें और उसी टॉपिक के 10 से 12 क्वेश्चन और प्रैक्टिस करें, आपके लिए सफिशिएंट होगा, आपका Entrance टेस्ट की प्रिपरेशन ईजिली हो जाएगी। क्या करना है, जैसे मान लीजिए आप नंबर सीरीज़ के क्वेश्चन देख रहे हैं तो नंबर सीरीज़ के कई सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लीजिए, बस हो गया आपकी नंबर सीरीज़ तैयार। ऐसे ही डायरेक्शन के क्वेश्चन आपने देख लिए, डायरेक्शन के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लीजिए, तो ऐसे ही आपके डायरेक्शन का टॉपिक तैयार हो गया। तो आप ऐसे रीजनिंग कवर कर सकते हैं। बाकी आप आर एस अग्रवाल जी की बुक भी परचेज कर सकते हैं। सेम हम बात कर रहे हैं सोशल अवेयरनेस के लिए।
आइए अब हम बात करते हैं एक एक करके कि ये सारी चीज़ें आपको एक बुक में कहाँ मिलेंगी। तो आपके पास दो ऑप्शन हैं, या तो आप शफीक गाइड परचेज़ कर सकते हैं या फिर कॉन्सेप्टम परचेज़ कर सकते हैं। बेस्ट रहेगा आप शफीक गाइड परचेज़ कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपने कॉन्सेप्टम परचेज़ कर लिए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप कॉन्सेप्टम से पढ़ सकते हैं। दोनों बुकों में कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों ही बुकें अच्छी हैं। अब बात आती है क्या खाली एक बुक से आपके एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन हो जाएगी? नहीं, अगर एक बुक से एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन होती तो बच्चे सब एक एक बुक पढ़कर आते ही हैं, जैसे कि आप लोगों को पता ही है। तो अगर सिर्फ उसी बुक से एंट्रेंस टेस्ट के निकल जाता तो फिर तो सब बच्चों का एंट्रेंस टेस्ट निकल जाता। तो आपको एक बुक के भरोसे नहीं बैठना है, आपको टॉपिक वाइज प्रिपरेशन करनी है। पहली चीज़ ये करना है। जब आप ये कर लें, आपको एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर हो सके तो ये सबसे पहले कवर कीजिए, जितना जल्दी हो सके। आप 2016 से लेकर 2020 तक के एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर कवर करेंगे। टेलीग्राम पे अपलोड है 2016 से लेकर 2020 तक के टेलीग्राम पे पेपर अपलोड है। अब बात आती है कि जब आप टेलीग्राम पे सर्च करते हैं तो आपको 2016 का पेपर नहीं मिलता, 2017 का पेपर नहीं मिलता। देखिए क्या है, जो 2016 है, 17 है, 18 है। पहले जो एंट्रेंस टेस्ट होता था BA Honours Sociology का, Psychology का, पॉलिटिकल साइंस का, बीए का, इनका एक ही एंट्रेंस टेस्ट होता था, इनका एक ही एंट्रेंस टेस्ट होता था जियोग्राफी का। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अगर आप 2016 का, 17 का, 18 का पेपर देखेंगे तब आपको पता चल जाएगा कि यही पेपर BA Honours Sociology का भी है, जियोग्राफी का भी है और Psychology का भी है। तो जिन बच्चों को ये डाउट है कि पेपर अपलोड नहीं है टेलीग्राम पे, तो जो पॉलिटिकल साइंस के पेपर अपलोड हैं, जब आप पेपर ओपन करेंगे तब आपको पता चल जाएगा कि ये पेपर BA Honours Sociology का भी है, Psychology का भी है और जियोग्राफी का भी है। तो आपका ये डाउट अब क्लियर हो गया होगा। तो जिन बच्चों को ये डाउट आ रहा था कि पेपर अपलोड नहीं है, ना ही 2016 का, ना ही 17 का, ना ही 18 का, और चैनल पे 16 से लेकर 2020 तक के सॉल्यूशन भी अपलोड हैं। एक और ज़रूरी चीज़, अगर आप ध्यान से देखें सिलेबस तो आपको सिलेबस भी दिखेगा कि सेम ही है बीए, BA Political Science का। तो आप अगर बीए की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे BA Political Science की प्रिपरेशन कर रहे हो, आपको सिर्फ अपने कोर्स के पेपर नहीं करने, अदर कोर्स के भी पेपर करने हैं, चाहे वो बीबीए के क्यों ना हो, BCom honours, BA honours, economics से क्यों ना हो, क्योंकि उसका भी आप देखेंगे एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस सेम है, बस वहाँ पे थोड़ा सा मैथ्स पार्ट ऐड हो जाता है, तो आपको मैथ्स पार्ट कवर नहीं करना है। जो आपके सिलेबस में है वो सारा पार्ट आपको, चाहे वो किसी भी पेपर में मिले, आपको वो कवर करना है, क्योंकि जितने ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आपके लिए अच्छा होगा। एंट्रेंस टेस्ट आपका ईजिली निकल जाएगा। खाली बुक नहीं पढ़नी है आपको, एमसीक्यू क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करने हैं ताकि आपको पता चल जाए कि आपकी प्रैक्टिस किस लेवल तक के गई है। ये चीज़ आपका डाउट अब क्लियर हो गया होगा। सबसे ज़्यादा डाउट था पेपर को लेकर, तो पेपर को लेकर मैंने बता दिया। आप BA Political Science का 2016 के पेपर पे क्लिक करेंगे, जब आप टेलीग्राम पे ऐप अब इंस्टॉल होगी आपके फ़ोन में, जब आप पेपर देखेंगे 2016 का, क्लिक करके आपका डाउट क्लियर हो जाएगा कि हाँ वही पेपर जियोग्राफी का भी है।
ये डाउट आपका अब क्लियर हो गया होगा, ठीक है। और पेपर अपलोड है। नेक्स्ट बात करते हैं क्या सॉल्यूशन अपलोड है। बिल्कुल सॉल्यूशन भी सारे चैनल पे अपलोड है 2016 से लेके 2020 तक के, और 2019 का और 2020 का तो आपको पता ही है कि अलग से paper BA honours sociology, psychology और Geography का है, और वो तो आपको अलग से वो भी चैनल पे अपलोड है। लेकिन पहले के आपको कौन से देखने हैं, बीए BA Political Science के, और बीए BA Political Science का आप 2019 और 2020 भी देख लीजिएगा, ठीक है। आपके क्वेश्चन पेपर को लेकर मैंने डाउट क्लियर कर दिया। अब बात आती है कि आप प्रिपरेशन जब कर रहे हैं तो आपको साथ के साथ नोट्स बनाने हैं, सबसे ज़रूरी होते हैं ये। क्यों? क्योंकि आपने जितनी भी चीज़ें पढ़ी, आपने जैसे कोई वन लाइन स्टेटमेंट याद करी, आप वो भी लिख लीजिए। आपने कोई टॉपिक पढ़ा, टॉपिक को शॉर्ट में लिख लीजिए, जिससे क्या होगा, आप जब एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन आपकी पूरी कंप्लीट हो जाएगी फिर आपको रिवीजन में कम टाइम लगेगा। अब मान लीजिए आपका एग्ज़ाम है तो आप 10 दिन पहले या 5 दिन पहले कंप्लीट बुक कवर नहीं कर सकते, इस सिचुएशन में आपके नोट्स काम आएंगे, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट, मल्टीपल रिवीजन। जब तक कि आप रिवीजन नहीं करेंगे आपके एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन कंप्लीट नहीं होगी। आपने 5 बुक पढ़ ली लेकिन रिवीजन एक बुक की भी नहीं करी, तो आपकी एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन करना कहीं ना कहीं सक्सेस नहीं हुई। तो आपको रिवीजन ज़्यादा से ज़्यादा करनी है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। रिवीजन के बाद आपको क्या करना है, जब आप मल्टीपल रिवीजन दे लेंगे, ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, जितना हो सके आप एमसीक्यू क्वेश्चन की प्रैक्टिस कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू क्वेश्चन की प्रैक्टिस कीजिए। और आपको एमसीक्यू क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है, मैं चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बाकी चैनल की प्लेलिस्ट पर भी जो है जामिया के पेपर के अपलोड है, और आपको ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है तो मैं YouTube channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से क्लिक करके आप सारी General Awareness की वीडियोस देख सकते हैं। अब बात आती है, आप डायरेक्टली यूट्यूब पे भी सर्च कर सकते हैं General Awareness Funda, ठीक है, तो आप ये यूट्यूब पे भी सर्च कर सकते हैं General Awareness Funda, ठीक है, या आप ऐसे भी क्लिक करके सर्च कर सकते हैं। और उसके बाद जब आप ये सारी प्रैक्टिस कर लेंगे, उसके बाद आपको क्या करना है कि फाइनल रिवीजन जब आप दे लें, उसके बाद आप क्वेश्चन पेपर बिना कोई हेल्प लिए प्रैक्टिस करके देखिएगा कि आपके कितने मार्क्स स्कोर हो रहे हैं। अगर आपके सफिशिएंट मार्क्स स्कोर हो रहे हैं तो बिल्कुल आपका एंट्रेंस टेस्ट क्वालिफाई हो जाएगा। अब एक और चीज़ डाउट आती है कि क्या अभी सफिशिएंट टाइम है एंट्रेंस टेस्ट क्रैक करने के लिए? बिल्कुल अभी सफिशिएंट टाइम है एंट्रेंस टेस्ट प्रिपरेशन करने के लिए, और अभी काफ़ी टाइम बचा है, ठीक है। तो अभी भी जिन बच्चों ने एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं करी है, अगर आप अभी भी एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे तो डेफिनेटली आपका एंट्रेंस टेस्ट निकल जाएगा। लेकिन हाँ, अगर अब भी आप स्टार्ट नहीं करेंगे, आप सोचेंगे 10 दिन पहले 5 दिन पहले करें, तो 10 से 5 दिन में एंट्रेंस टेस्ट नहीं निकलता है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो आप प्रिपरेशन स्टार्ट कीजिए, और उसके अलावा अब आप लोगों को कोई और डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.